सो now NHPC limited अब देखिए नब्बे रुपए तीस पैसे का प्राइस आ चुका है। धीरे धीरे रिकवरी यहाँ पर हो रही है और स्टॉक यहाँ पर रिकवर कर रहा है। आप देखेंगे 120 के लेवल्स हैं जो कि हाईएस्ट हैं और वहाँ से अभी तीस रुपए का डिफरेंस अभी हमें देखने को मिला है हायर लेवल से और इस करंट प्राइस से। बट यहाँ पर ध्यान रखिएगा, समर आ चुकी है, बिजली की डिमांड यहाँ पर जो है इंक्रीज होने वाली है। ऐसे में पावर कंपनियों पर ध्यान दीजिएगा, एनएचपीसी कंपनी काफ़ी इंपॉर्टेंट रखती है। इसके साथ साथ क्या ये स्टॉक आने वाले टाइम में डबल हो सकता है? कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है और Q4 का टाइम है, आगाज हो चुका है। सिर्फ और सिर्फ 10 दिन आप देखिए, 10 दिन बाद यहाँ पर जो है आईटी से नंबर यहाँ पर जो है स्टार्ट हो जाएंगे। ऐसे में एनएचपीसी के नंबर इस बार भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रखे जाएंगे। तो अभी आपके सामने एक दो दिन पहले रिपोर्ट आई थी पावर कंजम्पशन के ऊपर, इंडिया के अंदर पावर कंजम्पशन बढ़ने वाला है। देखिए इन कंपनियों की कमाई तभी इंक्रीज होने वाली है जब पावर कंजम्पशन जो है बढ़े। और वैसे भी मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि ये एक बहुत पावर सेक्टर बहुत बड़ी ग्रोथ स्टोरी है। आप इसको हल्के में मत लीजिएगा, दो तीन महीने के लिए बिल्कुल भी मत देखिएगा कि भैया दो तीन महीने स्टॉक परफॉर्म कर रहे हैं, नहीं, ये मत सोचना बिल्कुल भी, क्योंकि हम पावर की बात करें ना, पावर की नीड इतनी ज़्यादा पड़ने वाली है, हम मैन्युफैक्चरिंग हब की बात करने वाले हैं, मैन्युफैक्चरिंग हब। और ऐसे में जब मैन्युफैक्चरिंग हब स्टार्ट होंगी, जगह जगह फैक्ट्री स्टार्ट होंगी, चीज़ें बनना स्टार्ट होंगी, आप देखोगे कि कितना पावर कंजम्पशन होता है। तो आज जो कैपेसिटी है ना उसको डबल करनी पड़ जाएगी। ऐसे में अर्निंग्स उधर की नहीं रहने वाली है, इस बात को समझो। अर्निंग वहां नहीं रहेंगी, अर्निंग बढ़ेंगी। और ये गर्मियां काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गर्मी बता रहे हैं कि रिपोर्ट की काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है गर्मी पड़ने वाली है, ऐसे में पावर कंजम्पशन बढ़ेगा तो अर्निंग्स भी यहाँ पर मोटी होने वाली है। और आप देखिए एनएचपीसी का ही पीयर कंपेरिजन एसजेवीएन, वहाँ पर भी आज यहाँ पर जो है अच्छे खासे जो प्राइसिंग है वो देखने को मिल रही है, ढाई से तीन परसेंट की तेजी है। बट एनएचपीसी और एसजेवीएन में बहुत ज़मीन आसमान के अंदर है। ऑलरेडी मैं उसके बारे में काफ़ी डिस्कस कर चुका हूँ। NHPC is best. अब एनएचपीसी सिर्फ और सिर्फ नेशनल हाइड्रो पावर कंपनी नहीं रही, अब ये सोलर में भी जा रहे हैं। और आपको पता ही होगा कि ये सोलर में क्यों जा रहे हैं। उस बात को समझने से पहले हम ये समझते हैं कि 120 का जो हाई है वो उसमें कितना देर है। ऑलरेडी मैं आपके सामने डिस्कस कर चुका हूं कि इंपॉर्टेंट लेवल्स एनएचपीसी के 88 रुपये पार कर चुका है ये स्टॉक। आप देख रहे हैं धीरे धीरे मूव कर रहा है। कभी आपने सोचा है? वो चार्ट उठा के देखिएगा, वन डे कैंडलस्टिक चार्ट हम लास्ट में बात करेंगे, बट आप देखोगे कि उस जगह पर किस तरीके से यहाँ पर जो है अपने आप को स्थिर रखे हुए, कोई बहुत बड़ी तेजी नहीं, कोई बड़ी गिरावट नहीं, बिल्कुल संभल संभल के यहाँ पर जो कदम रख रहे हैं। ऐसे में हो सकता है कि यहाँ पर जो है ना 92, 93 के लेवल्स ब्रीच हो जाएं, आपको सीधा हंड्रेड रुपीज़ तक के जो प्राइसिंग है वो आपको यहाँ पर जाते हुए दिखेगी। और मैं तो ऑलरेडी आपसे कह रहा हूँ कि ये Q4 के नंबर्स आने वाले हैं, पीएसयू की टेस्टिंग होने वाली है, उसके बाद हम इलेक्शन मोड में चले जाएंगे।
यानी कि मई की तरफा हम जो है वो इलेक्शन टाइम में आ चुके होंगे और ऐसे में मार्केट क्यू फोर से हटकर इलेक्शन पर्पस पे आ जाएगा, तो पी एस यूज फिर से फेवर में आ जाएंगे। अच्छे पी एस यूज तो पहले ही यहाँ पर क्यू फोर से चलना स्टार्ट कर देंगे, लेकिन जिनके अच्छे नंबर नहीं आएंगे वो बिल्कुल टूटेंगे और टूटने के बाद यहाँ पर जो है दोबारा इलेक्शन पर्पस यहाँ पर जो है ना वो फिर से खड़े हो चुके होंगे। सिंपल सी बात है। तो ये 120 का जो एक साइकिल है ना, आप ये मत समझिएगा कि 120 आ ही नहीं पाएगा, ये बिल्कुल गलत बात है। 120 आपका किसी भी टाइम आ सकता है। अगर क्यू फोर अच्छे आ गए तो आपका 120 रखा हुआ है, और अगर नहीं भी आता है तो अपॉर्चुनिटी देगा बाई करने की। बट आपका यहाँ पर जो है इलेक्शन जो है वो कहीं ना कहीं पी एस यूज़ के लिए काफ़ी फेवरेबल रहता है और पी एस यू ऐसे में अपने जो हाइज हैं वो दोबारा गेन कर सकते हैं। तो इस तरीके से तो डरिएगा नहीं nhpc के अंदर, लंबी स्टोरी है, इस स्टोरी का पार्ट बनिए, ना कि दो तीन दिन के बारे में सोचिए कि क्या होने वाला। अब जैसा कि मैं बात कर रहा हूँ सोलर, तो सोलर हमने बात की तो लगातार यहाँ पर जो है ना आप nhpc देखिए प्रोजेक्ट्स पर प्रोजेक्ट मिल रहे हैं सोलर के। अब ये सोलर प्रोजेक्ट पर क्यों फोकस करने लगे nhpc? अगर आप देखें इसके नाम में ही इसका काम छुपा हुआ है, national hydro power corporation limited, यानी कि हाइड्रो पावर की सबसे बड़ी कंपनी है India में nhpc, जो कि purely hydro power based company है। बट अब यहाँ पर जो है सिर्फ और सिर्फ हाइड्रो पावर पर ही नहीं, अब सोलर पर जा चुके हैं। क्योंकि यहाँ पर अगर आप हाइड्रो पावर यानी कि डैम्स की अगर आप बात करें तो ईजी नहीं है डैम को बनाना। एक तो टाइम चाहिए, ठीक है, उसके बाद पैसे चाहिए, एक बड़ा पैसा, एक बड़ा टाइम, एक बड़ा पैसा, और आप देखेंगे उसके बाद तब डैम जाके तैयार होता है। उसके बाद आप कामकाज स्टार्ट करते हैं, आपकी जो कैपेसिटी है अंडर कंस्ट्रक्शन वाली वो अब रनिंग में आती है। बट सोलर में ये चीज़ नहीं है। सोलर में सबसे बढ़िया सुविधा पता क्या है, एक तो यहाँ पर जो है लो कॉस्ट है, ऊपर से जल्द से जल्द इसको बनाया जा सकता है। जैसे कि अगर एक डैम चार साल में तैयार हो रहा है तो यहाँ पर सोलर को तैयार होने में ज़्यादा से ज़्यादा पाँच महीने से सात महीने लगेंगे, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। क्योंकि आपको जो है पैनल लाने हैं, जगह सही से बनानी है, उसको जैसे आप कंस्ट्रक्ट करते हैं उसको कैसे डिज़ाइनिंग देते हैं, आपको जो सोलर पैनल है वो सेट करने हैं, उसके बाद आपका प्लांट जो है वो तैयार है कैपेसिटी बनाने के लिए, तो वो तैयार हो जाता है। तो पाँच से सात महीने, तो वो टाइम पीरियड जो है ना वो बचता है बहुत ज़्यादा, और कैपेसिटी यहाँ पर जो है इंक्रीज हो जाती है। तो nhpc का कहीं ना कहीं आपका रोल जो है वो ये लग रहा है कि भैया ये nhpc जो है वो हाइड्रो पावर में तो रहेंगे, बट वो सोलर में भी जाएंगे फास्ट कैपेसिटी इंक्रीज करने के लिए। ये यहाँ पर समझ में आता है। तो एक अच्छी बात है, प्योर रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी है nhpc।
इससे आप समझ सकते हैं तड़का है जो कि आपको किसी स्टॉक में नहीं मिलता है। चाहे आप टाटा पावर में क्यों ना चले जाओ, टाटा पावर में आपको वो चीज़ नहीं मिलेगी जो nhpc में मिली। एक तो प्योर रिन्यूएबल एनर्जी का स्टॉक टाटा पावर में वैसे भी अलग अलग बिजनेस भरे हुए हैं। अब देखिए nhpc के साथ साथ ना मैं आपको बता दूं, आपके पोर्टफोलियो में सिर्फ और सिर्फ nhpc पे ध्यान मत दीजिएगा। सोलर पैनल बनाने वाली कंपनी, वैसे तो अच्छी खासी कंपनी लिस्टेड नहीं है सोलर पैनल में, टाटा पावर है लेकिन उसके अंदर सोलर का बिजनेस है। अब उस सोलर को बिजनेस के लिए हम खरीदने कहाँ जाए, हमें तो पूरा टाटा पावर का स्टॉक खरीदना पड़ रहा है और सोलर पैनल बनाने वाली कंपनी को तो नहीं खरीद पा रहे हैं ना हम, तो उसके शेयर हमें चाहिए। और वही इंपॉर्टेंट है क्योंकि nhpc अगर प्लांट लगाएगी तो वो ऑर्डर देगी पैनल का, तो पैनल बनाने वाली कंपनियों के जो बेनिफिट होने वाला है उससे ज़्यादा बेनिफिट आपका पावर कंपनियों के बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला है। सबसे ज़्यादा इस टाइम रिन्यूएबल एनर्जी में अगर फोकस करना है तो सोलर पैनल बनाने वाली कंपनियां, उन्हें ही सबसे बड़े-बड़े ऑर्डर मिलेंगे। उन वो कंपनियां ज़्यादा पैसा यहाँ पर जो है बनाएंगी कंपेयर टू इनकी, क्योंकि इनको ज़रूरत है, जब डिमांड बढ़ेगी तब इनकी अर्निंग जो है वो अच्छी खासी बढ़ेगी, सीधी सी बात है। लेकिन पैनल बनाने वाली कंपनियां, रिन्यूएबल पैनल, ये भाई साहब आपको ऑर्डर लगातार इनको मिलते ही रहेंगे लंबे वक्त के लिए, तो वो यहाँ पर रहने वाले। तो सोलर पैनल कंपनी को भी अपने पोर्टफोलियो में शामिल करें अगर आपको अच्छा कोई स्टॉक मिल जाए। 27.41 का यहाँ पर जो है आपका पी रेशियो चल रहा है और इंडस्ट्री भी आपका 25.28। दैट्स वाई Q4 की नीड है, क्योंकि हमें देखना है कि वैल्यूएशंस जो है ना वो बहुत हाई ना हो जाए, और इंतज़ार भी हो रहा है पी एस यूज़ के अंदर Q4 की अर्निंग्स का कि कौन कैसा परफॉर्म करता है। Q3 तो हमने देख लिया, Q4 देखना है। एंड सेकंड लास्ट स्टॉक बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह पर है, ये आपके सामने 50 डेमा है। अब ये जो मूविंग एवरेज है, हम 50 डे मूविंग एवरेज पर हैं इस वक्त, और दो दिन से उसके ऊपर हम टिके हुए हैं, संभलने की कोशिश कर रहा है स्टॉक। यहां से अगर ब्रेकआउट मिल गया, एक अच्छा खासा स्पाइक यहां पर मिलेगा, 5 से 10% की तेजी आराम से आपको देखने को मिल सकती है। यानी 10% की तेजी का मतलब 100 रुपये तो हो ही गया, सीधी सी बात। तो वो चीज़ यहाँ पर जो है आपके सामने रहने वाली। तो वही एक जो एक विजन है ना कि पावर की डिमांड बढ़ने वाली है, काफ़ी फोकस में रहने वाला है nhpc। ध्यान रखिएगा इस बात को, आप इग्नोर ना करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ना अपने वन डे कैंडल स्टिक चार्ट लगा लीजिए और उसमें यहाँ पर जो है 50 डे मूविंग एवरेज को लगाओ और यहाँ पर नज़र रखिए। और ये दो दिन से सपोर्ट ले रहा है, एक दो दिन और सही यहाँ पर जो है अचानक से ब्रेकआउट दे सकता है। लेकिन अगर ये 50 डेमा के नीचे जाना स्टार्ट करेगा तो ये इसके लिए अच्छा नहीं रहेगा। लेकिन अगर यहाँ से ब्रेकआउट मिलेगा तो एक अच्छा खासा ब्रेकआउट मिल जाएगा। और वैसे भी हम एक इंपॉर्टेंट रेंज में, जो कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, वहीं आपका 50 डेमा पड़ रहा है, वहीं आप एक इंपॉर्टेंट रेंज में आए और 88.40 और 92.30 इसके बीच में आप जो है टहल रहे हैं और वहीं आपका 50 डीएमए भी, तो वो सारी चीज़ें एक बार में ही हो जाएंगी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा ये nhpc के ऊपर। एंड लास्ट, यहाँ पर नए लोग क्या करें जिन्होंने भी यहाँ पर जो है अपनी पोजीशन बनाई है, नए खरीदार हैं। देखिए खरीदने का टाइम आप पूछ रहे थे कि कहाँ पर nhpc खरीदना चाहिए, इतनी बार हमने बात करी, इतनी बार हमने बात करी, सबसे अच्छा बेस्ट टाइम ना पिछहत्तर रुपए के अराउंड था, आप उस वक्त एंटर क्यों नहीं करे? अब आपको नाइन्टी रुपये दोबारा देखने को मिल रहा है। अब आप हर जगह बाई लेवल नहीं देख सकते और हर जगह आप सेलिंग लेवल नहीं देख सकते। मैं कई बार आपसे बात कर चुका हूं, हम रेगुलर इसको कवर कर रहे हैं, तब जाकर आपसे ऐसी मिस्टेक हो रही है, ये गलत बात। अब पंद्रह रुपए का डिफरेंस निकल गया, अब यहाँ पर खरीदोगे तो तुमको वॉलेटिलिटी झेलनी पड़ेगी या नहीं झेलनी पड़ेगी, इस बात को आप समझ सकते हैं या नहीं समझ सकते। वैल्यूएशन नाम की कोई चीज़ है, जब हमें सस्ता माल मिल रहा था उस वक्त तो हमें उसको लेना चाहिए था। अब हम देख रहे हैं nhpc बढ़ने लगा है तो हम दोबारा आने लगे, तो वो चीज़ गलत बात। एक अच्छा मौका था पोजीशन बनाने का, वो आप थोड़ा सा गवा दिए, खैर कोई बात नहीं है। स्टॉप लॉस रखिए, मस्ट है, और वो आप रखो यहाँ पर। अगर आपने खरीद रखे हैं एटी, एटी नाइन, आप भाई साहब एट्टी फाइव, एट्टी सिक्स का रखो एक इंपॉर्टेंट लेवल मानकर, एक छोटा सा स्टॉप लॉस रखिए, ज़रूर रखना ही पड़ेगा। और वैसे तो 88 का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बट आप 85 एक important level as a safety purpose लेके चलिए, उस हिसाब से आपको कहाँ स्टॉप लॉस लगाना है ये आप देखिए। बाकी इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छी जगह थी 80, 75 के लेवल्स, वो आपने गवा दिए। अगर गवा दिए तो फिर कोई दिक्कत की बात नहीं, वो छूट गया आपके हाथ से, हर ट्रेड आपके हाथ में नहीं आ सकता, सीधी सी बात है। ये चीज़ माननी पड़ेगी क्योंकि वॉलेटिलिटी आएगी वो आपसे झेली नहीं जाएगी, वो चीज़ यहाँ पर आ जाती है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। सिनेरियो बहुत अच्छा है, जरा ध्यान दीजिएगा nhpc के ऊपर, पावर कंपनीज के ऊपर खासा ध्यान दीजिए। समर आ चुके हैं, एक थीम चलती है मार्केट के अंदर, पॉसिबल है वो थीम आपके लिए इस बार फेवरेबल रहे। तो एक बार निवेश से पहले आप फुल्ली स्टडी कर लीजिए nhpc के ऊपर और इन पॉइंट्स पर भी ज़रा नज़र रखिए और इनको भी स्टडी कर लीजिए। बाकी आपके जो ब्रोकर हैं, एडवाइजर्स हैं, उनसे भी सलाह ले लीजिए, उसके बाद यहाँ पर जो है आपको कुछ करना है। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन के, और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।